Hello my YouTube family, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं। और जैसे कि कल की वीडियो में मैंने बताया ना, मैं मैं मतलब जो भी शुरुआत की है मैंने, वो सब मैं आपको दिखाऊंगी। तो क्या शुरुआत की है मैंने? मैंने शुरुआत की है अपने घर बनाने की, जो कि भूमि पूजन होता है ना घर का, वो हो चुका है। और बाकी कहाँ से शुरुआत की है मैंने, कहाँ क्या क्या चल रहा है अब, वो सब आप लोगों से शेयर करूँगी, क्योंकि आप लोग मेरी फैमिली हो और आप लोगों को बताए बिना तो मैं रह ही नहीं सकती। तो मैंने सोचा इसको शेयर करती हूँ। कई दिनों से सोच रही थी, मैंने कहा आपको दिखाऊँ इस चीज़ को, क्योंकि बीच में भी ऐसा हो गया ना, बाबूजी नहीं रहे तो उसके बाद में एक डेढ़ महीने के लिए काम बंद हो गया और उसके बाद में अब थोड़ा सा फिर से शुरुआत हुई है। तो मैंने सोचा मैं दिखा देती हूँ, क्योंकि काफ़ी टाइम पहले भी चला था। और कहाँ से शुरुआत की, कैसे कैसे किया, क्या क्या कर रही हूँ और क्या आगे करने वाली हूँ, वो सब मैं आप लोगों से शेयर करती रहूँगी वीडियो में। और अभी कहाँ तक पहुँचा है वो मैं आप लोगों को दिखाऊँगी, क्योंकि ऐसा होता है घर एक हर हर इंसान का सपना होता है घर, कि छोटा सा घर हो, चाहे हमारे पास एक रूम हो, लेकिन हम खुद से तैयार करें उसको, खुद बनवाएं, खुद करें। घर तो हमारा है ये, ऐसा नहीं है कि मेरे पास घर नहीं है, लेकिन एक कहते ना वो अलग घर बनने की वो अलग खुशी होती है। जैसे कि हम किसी चीज़ की शुरुआत खुद से करते हैं ना, वो अलग चीज़ होती है, उस चीज़ की खुशी एक अलग होती है। और मैं नहीं जानती अभी कितना हो पाएगा, क्या हो पाएगा, वो मैं नहीं जानती, लेकिन जो शुरुआत हो चुकी है तो वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि क्या-क्या मैंने शुरुआत की है, कहाँ तक पहुँच चुका है, कहाँ क्या-क्या चल रहा है और आगे जो भी होगा वो आप लोगों से शेयर करती हूँ। तो चलिए चलती हूँ कि मैंने कहाँ से शुरुआत की थी वो आप लोगों को दिखाती हूँ। और आप लोगों को उससे पहले, आगे बढ़ने से पहले वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और जो मतलब ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए वीडियो को, जो ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख पाएँ। तो चलिए,
ये था हमारा प्लॉट, जो कि बहुत ज़्यादा ये जंगल हो रखा था, जो कि इसमें पेड़ पौधे और जितनी भी गंदगी होती थी, घर में भी जितनी गंदगी होती थी सब इसी में इकट्ठा होती थी। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा गंदा हो रखा है, क्योंकि इधर उधर पेड़ पौधे और कुछ पेड़ इसमें काम के भी हैं, जो कि इसमें नींबू का पेड़ लगा हुआ है और बा, बाकी ककरौंदे का, जो कि बहुत पुराना पेड़ है, बहुत साल हो गए उसको, अब मतलब इतने ज़्यादा उस पर आते भी नहीं है, बहुत ज़्यादा बेकार हो रहा है ये प्लॉट। तो देखिए आप लोग देख सकते हो इसमें कितना गंदा हो रहा है ये। तो यहाँ से शुरुआत की थी इन बच्चों ने, बहुत मेहनत की है बच्चों ने साथ में, जो कि भैया लोगों को लगा के इसकी पहले सफाई की गई, पूरे पेड़ों को कटवाया गया, फिर यहाँ से जो हटवाए गए यहाँ से पेड़, तो बहुत गंदा हो रखा था इसमें। तो यहाँ से मेरे इसकी शुरुआत हुई है। जैसे कि मैंने एक वीडियो में पहले दिखाया भी था आप लोगों को क्या क्या काम चल रहा है, क्योंकि ऐसा होता ना हम ज़रा ज़रा सी क्लिप लेते हैं लेकिन इसमें टाइम बहुत जाता है, कई दिन जाते हैं इसमें। और ये कई मतलब महीनों में हो पाया है ये वाला काम, जो कि कई भैया लोग लगे हुए थे साफ़ सफाई करने में। फिर थोड़ा बहुत इधर उधर की जो दीवार थी वो भी तुड़वाई गई। तो ये सब काम की शुरुआत की है मैंने, क्योंकि अच्छा होता ना कोई चीज़ मतलब गंदगी पड़ी हुई है उसका साफ़ सुथरा बनाया जाए तो उससे बढ़िया बात क्या हो सकती है। तो साथ में देखो बच्चे भी लग जाते हैं <laughs> अपना, क्योंकि और लोग लगे हुए हैं, उसके बाद में ये बच्चे भी लग जाते हैं। और इनकी जड़ें ना बहुत ज़्यादा फैल जाती हैं, जो कि दीवार होती है ना उनमें भी बहुत ज़्यादा नुकसान देती हैं जड़। तो इस वजह से ये पेड़ पहले निकलवाए जा रहे हैं, क्योंकि इनकी जड़ों को ख़त्म किया जाएगा, इसमें कुछ डाला भी जाएगा जिनसे जड़ जो है ख़त्म हो जाती हैं या सूख जाती हैं। तो काफ़ी सारे, और इसमें मतलब इतने कांटे हैं इन पेड़ों में ना, बहुत ज़्यादा कांटे हो रखे हैं। जैसे कि बोलते हैं ना कांटे वाले पेड़ तो रखने भी नहीं चाहिए घर में, तो बहुत कांटे हो रखे हैं। तो ये सब साफ़ सफाई करवा के पहले दो भैया हैं, वैसे एक इधर उधर पता नहीं दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन दो लगे हुए थे पहले, फिर ज़्यादा भी लग पाएंगे आगे, जैसे जैसे काम बढ़ता जाएगा तो फिर उसमें ज़्यादा भी लग पाएंगे। और एक क्लिप मेरे से डिलीट हो गई है, जो कि भूमि पूजन हुआ था ना, तो वो वाली क्लिप मेरे से डिलीट हो गई, जो कि प्रिया ने ही भूमि पूजन किया था। और अभी इतनी थोड़ी थोड़ी बाउंड्री सी हो चुकी है। और मैं भी गई हूँ घूमने के लिए, क्योंकि बीच बीच में मैं भी जाती हूँ, क्योंकि बच्चे लगे हुए हैं तो उनके पास में जाना चाहिए। तो वहाँ यहाँ पे बच्चे मुझे बता रहे कि ऐसे ऐसे ये हो हो रहा है, ऐसे ऐसे कराना है ये। तो पहले दीवार जो है तुड़वा के फिर पिलर वगैरह खड़े करके, क्योंकि मजबूती से काम करो ना तो अच्छा रहता है, क्योंकि बहुत घर कोई रोज़ नहीं बनता, पता नहीं कब किसका नंबर आ जाए वो मतलब अच्छा होता है घर के लिए। घर के लिए तो हर कोई सोचता है कि हमारे पास हम मतलब घर हो, घर से बड़ी खुशी किसी के लिए नहीं हो सकती। तो और ये तो जो जिनके पास नहीं होते हैं उनको ही पता होता है, लेकिन मेरे पास तो है, ऐसा नहीं है कि मेरे पास घर नहीं है, लेकिन फिर भी चलो
हो जाएगा तो देखो बहुत अच्छी बात है। और कितना हो पाएगा ऐसा नहीं कह सकती मैं, हो सकता है बाउंड्री बाउंड्री करा के ही हो जाए, लेकिन यहाँ पे जो है साफ़ सफाई हो जाएगी। और उसके बाद में ये जो है नीम भरवा के सारी नीम भर चुकी है इसमें, और उसके बाद में मिट्टी डाली गई है। तो मिट्टी के लिए भी तीन फीट ऊंचा उठाया गया है। उसके बाद में ये मिट्टी, बहुत सारी मिट्टी आई है इसमें। तो ये मिट्टी के लिए भैया लोग लगे हुए हैं, बहुत सारे आए थे मतलब डालने के लिए तो मिट्टी को। तो यहाँ पे ये देखभाल चल रही है। तो मैं जैसे बोलती हूँ ना, बार बार बोलती हूँ, बच्चे जो है काम में लगे रहते हैं, तो इसका तो पूरा दिन यहीं जाता है, क्योंकि देखभाल के लिए भी एक तो चाहिए ही थोड़ा बहुत, कभी किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ जाए, कुछ हो जाए। तो देखो नीम वगैरह लग चुकी है और सारी नीम के बाद में मिट्टी भी पड़ चुकी है। अभी बाद में और भी मिट्टी पड़ेगी, क्योंकि अभी जो डीपीसी होगी ना वो नहीं हुई है, अभी नीम लग चुकी है घर की। तो नीम तो ये है कि पूरी की एक साथ लगवा दी गई है, क्योंकि जब भी कभी बनाना हो, दो साल बाद, तीन साल बाद, तो एक अपना बना सकते हो। तो इस वजह से ना पूरी नीम कंप्लीट करा दी, क्योंकि मिट्टी पड़ जाती है ना तो फिर नीम डलवाओ तो सही नहीं रहता, तो इस वजह से नीम जो है पूरी भरवा दी गई है। तो देखिए और कैसा लग रहा है आपको कमेंट करके ज़रूर बताना। तो और आगे आगे मैं बताती रहूँगी क्या क्या हो रहा है अभी, क्या क्या हो चुका है, तो वो सब भी मैं बताऊँगी आप लोगों को। और तो इतना सब कुछ हो चुका है इसमें। और चार फीट जो है मिट्टी बहुत होती है, तो बहुत ज़्यादा मिट्टी आई इसमें। मिट्टी कई दिनों तक इसका काम चला, मिट्टी का, मिट्टी भरने का। और यहाँ पर जो है ये मिट्टी से वो बना दिया गया है, मतलब पूरा ढलान जो कि इस पर चढ़ के जा सकते हैं।
तो देखा आप लोगों ने कहाँ तक ये हो चुका है काम और क्या-क्या होगा आगे, वो भी मैं आप लोगों से शेयर करती रहूँगी आगे आने वाली वीडियो में। तो चलिए फिर इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करूँगी। आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और जो न्यू चैनल पे आ रहे हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। और कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसा लगा, लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलना। तो चलिए फिर मिलती हूँ एक अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।